नमस्कार दर्शकों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे कार्यक्रम हम आप और कानून में। दर्शकों, हम अपने घर से बाहर निकलते हैं तो हमें कुछ मांगने वाले लोग दिखाई पड़ते हैं। चौक चौराहों की बात करें, सिग्नल्स की बात करें, रेलवे स्टेशन, बस स्टैंड, बाज़ार या किसी भी जगह हमें ऐसे लोग बहुत से दिखाई देते हैं। बहुत मात्रा में ऐसे लोग होते हैं। कुछ दिव्यांग होते हैं, कुछ आलस के कारण ऐसा काम करते हैं, या कई बार ये भी सुनने में आता है कि ऐसे लोगों को ज़बरदस्ती भी भिक्षावृत्ति का काम करवाया जाता है। कभी हम इन लोगों को पैसे देते हैं, कभी बिना कुछ दिए चले जाते हैं। कभी सोचते हैं इनके बारे में कि इनका क्या किया जा सकता है या आ, इनके लिए क्या करना है, हमें समझ नहीं आता कि क्या करें। कभी सोचते हैं और कभी बिना कुछ सोचे हम निकल भी जाते हैं। लेकिन आज हम सोचेंगे, आपको भी विचार करने पर मजबूर करेंगे, क्योंकि आज का हम आप और कानून का विषय भी यही कहता है। तो आइए सबसे पहले आपको बताते हैं हमारा आज का विषय। हमारा आज का विषय है राज्य प्राधिकरण की योजना, प्रयास के क्रियान्वयन, महत्व, उपलब्धियां एवं हेल्पलाइन नंबर के संबंध में जानकारियां। और आज इस विषय पर जानकारियां देने के लिए इस वक्त हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं Sonali Roy, assistant legal aid defence counsel system Raipur, जिला विधिक सेवा प्राधिकरण रायपुर। आज सोनाली रॉय जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे स्टूडियो में।
Thank you so much.
और जैसे कि आज हम बात करने वाले हैं प्रयास योजना या प्रयास अभियान के विषय में, तो ये हम सबसे जुड़ा हुआ विषय है एक तरह से हम कह सकते हैं, क्योंकि जैसे मैंने अभी कहा कि हम निकलते ही हैं तो हमारा सामना ऐसे लोगों के साथ होता है। आप सिग्नल पे गाड़ियाँ रोकते हैं, ऐसे लोग दिखाई पड़ते हैं, कभी ज़बरदस्ती आपसे मांगते हैं, कभी आप खुद होके उनको दे देते हैं, कभी आप मदद करते हैं, कई बार अफसोस होता है कि मदद नहीं भी कर पाए।
जी।
तो सबसे पहला प्रश्न तो मेरा यही होगा कि प्रयास योजना या प्रयास अभियान क्या है?
जी, छत्तीसगढ़ राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण के न्यायमूर्ति एवं कार्यपालक अध्यक्ष महोदय श्री मान महोदय श्री गौतम भादुड़ी जी के निर्देशानुसार और विधिक सेवा प्राधिकरण को, जिला विधिक सेवा प्राधिकरण को निर्देश दिया गया है कि सार्वजनिक चौक चौराहे पर, मंदिरों के बाहर, गिरजाघरों के बाहर, ट्रैफिक सिग्नल्स पर, रेलवे स्टेशंस पर जो भिक्षावृत्ति में जो लिप्त व्यक्ति हैं उनकी मदद करने के लिए ये प्रयास योजना एवं उनके पुनर्वास के लिए ये प्रयास योजना प्रारंभ किया गया है।
हम्म। जी। हम्म। जी। हम्म। हम्म। जी। हम्म।
ये प्रयास योजना के तहत वो व्यक्ति ये जो भिक्षावृत्ति में लिप्त होकर हमारे समाज के मुख्य धारा से अलग हो चुके हैं, उनके लिए एक अभियान शुरू किया है कि उनकी मदद किया जा सके।
अच्छा। हम्म। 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 अच्छा, ये बहुत अच्छी पहल है क्योंकि वास्तव में लोग हमें मांगते हुए दिखाई तो देते हैं, लेकिन हमें ये समझ में नहीं आता कि वो किस मजबूरी वश ये काम कर रहे हैं। मैडम, मेरा अगला सवाल यही होगा कि ये जो प्रयास योजना है या प्रयास अभियान है, इसका उद्देश्य क्या है?
जी, प्रयास योजना इसलिए बनाया गया है क्योंकि सब भारतीय संविधान में सभी को मौलिक अधिकार प्राप्त है।
हम्म। हम्म।
मौलिक अधिकार प्राप्त से नालसा के तरफ, नालसा राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण, सालसा राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण एवं जिला विधिक सेवा प्राधिकरण की निःशुल्क विधिक सहायता प्रदान करने की ये योजना है।
हम्म। जी। हम्म। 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 हाँ।
उसके तहत ऐसे वर्ग जो जिनको सुज सुरक्षात्मक दृष्टि से एवं एवं ऐतिहासिक दृष्टि से भी देखा जाए तो उनके मदद की ज़रूरत है।
हम्म। हम्म। हाँ।
तो इस वजह से ऐसे वर्ग को जो हमारे समाज से मुख्य धारा से लिप्त हो चुके हैं, जो अलग हो चुके हैं, उनको एवं हमारे समाज को इस गंभीर विषय से अवगत कराने के लिए ये बनाया गया है।
अच्छा। हम्म। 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 हम्म।
जैसे कि हम देखेंगे कि सार्वजनिक स्थलों पर हम भी जाते हैं, सिग्नल्स पर रेड लाइट सिग्नल्स जो होते हैं, लाल बत्ती होने पर गाड़ियाँ रुक जाती है, ग्रीन ग्रीन लाइट आती है, उसके बाद सारी गाड़ियाँ बहुत ही तेज़ी से बढ़ने लगते हैं।
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म। हाँ। हम्म। हम्म।
तो भिक्षुक उस समय वाहन चालक के पास जाकर भिक्षा की मांग करते हैं।
हाँ।
तो ऐसी स्थिति में उनके साथ दुर्घटना होने की भी बहुत गंभीर स्थिति बन जाती है।
हाँ। हम्म।
तो इन्हीं उद्देश्यों के लिए ही माननीय महोदय हम गौतम भादुड़ी जी के जी के निर्देशानुसार एक जून 2023 से जिला विधिक सेवा प्राधिकरण को निर्देश दिया गया है कि वे चौक चौराहे पर जाकर इस उद्देश्य की पूर्ति के लिए भिक्षुकों से मिल सके एवं उन्हें विधिक सेवा के नियमों को बता सके, उनसे उनसे ये पूछा जा सके कि वो इस इस प्रवृत्ति में क्यों आए हुए हैं, उन्हें ऐसी क्या आवश्यकता आ गई है कि वो उन्हें भीख मांगना पड़ रहा है।
हम्म। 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 अच्छा। हम्म। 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 अच्छा। हम्म। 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 भीख मांगने का काम करना पड़ रहा है।
ये क्योंकि ये हमारे समाज की बहुत ही बुराइयों में से एक समझा जाता है, है इसी वजह से इन्हें इसका बनाया गया है।
हाँ। हम्म। ऐसा उद्देश्य इसका यही है, मुख्य उद्देश्य।
जी, उद्देश्य यही है।
ये आपने बहुत अच्छी बात हमें बताई।
जी।
आपसे ये जानना चाहूँगी कि भिक्षावृत्ति क्या है?
जी, अगर ये आपका बहुत ही अच्छा सवाल है कि भिक्षावृत्ति क्या है।
हम्म। हम्म।
जैसे कि हम पुराने समय पे जाकर देखें कि भिक्षावृत्ति सन्यासी, ब्रह्मचारी वगैरह जो होते थे, वो मांगा करते थे भीख।
हम्म। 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 हम्म।
उन्हें हम बहुत ही पुण्य का काम समझा समझा जाता था और भीख वो तभी उन्हें जो भीख दिया जाता था वो मुट्ठी भर चावल की ही मांग करते थे, जो उन्हें अन्न प्राप्त हो सके वो खा लेंगे, वो पैसे की मांग नहीं किया करते थे।
हम्म। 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 हाँ। हम्म। हाँ, हाँ।
लेकिन समय के साथ-साथ बदलाव आया, समय के साथ बदलाव के साथ ये एक प्रवृत्ति बन गई है, सिर्फ वो पैसे की मांग करने के लिए हमारे पास आएंगे और एक प्रकार का व्यवसाय बना दिया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
हुँ, हुँ।
हमारा भारत जो देश है, बहुत ही करुणामयी देश है।
हुँ। जी।
वहाँ के हर भारतीयों के मन में अगर कोई हमारे पास आएगा पैसे माँगने के लिए, तो हम यही सोचेंगे कि हम अगर इसे पैसे देते हैं तो हम पुण्य का काम कर रहे हैं।
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ। हाँ, हाँ।
सामने वाला क्या करेगा हमें ये नहीं पता, लेकिन हम पुण्य का काम कर रहे हैं।
नहीं मालूम। हुँ।
इस वजह से हम देखकर उन्हें दे देते हैं।
हुँ, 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 हुँ।
तो जिस तरह से अ, जो बा ब्रह्मचारी होते थे, उन्हीं का रूप धारण करके, आत्मा जो थे, उनका रूप धारण करके आजकल व्यवसाय चल रहा है।
बिल्कुल। हुँ। हुँ। जी। हुँ। हुँ, हुँ।
लोग भिक्षावृत्ति करके लोगों के घर पे जाते हैं, वेश वेश धारण करके जाते हैं, उन उनके पास जाकर भीख माँगते हैं।
हुँ। हाँ, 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 हाँ। हुँ।
लेकिन ये सब चीज़ों का पहले प्राचीन काल में जो चल रहा था, उसका दुरुपयोग ही किया जा रहा है ये। लेकिन भारत देशवासी आज भी दे देते हैं, किसी बच्चे को ले जाकर खड़े कर दीजिए, ठीक है?
हाँ, हाँ। हुँ। हुँ।
उनसे ये नहीं पूछेंगे कि बच्चे आप क्यों कर रहे हैं ये?
हाँ।
नहीं, लेकिन पैसा ज़रूर देंगे।
पैसा ज़रूर दे देते हैं, हाँ।
तो भिक्षावृत्ति का जो ये जो नियम है, इसका दुरुपयोग बहुत हो रहा है।
हुँ। ये आपने सही कहा कि शुरुआत इसकी जो हुई थी और अब इसका जो स्वरूप है, ये बहुत बदल गया है और एक तरह से अ, माँगते हुए अ, अलग तरह के व्यवसाय में ये भिक्षावृत्ति तब्दील हो चुकी है।
जी।
जी, मैम आपसे ये ज़रूर जानना चाहूँगी कि क्या अ, भिक्षावृत्ति के भी कोई प्रकार हैं?
तब्दील हो चुकी है।
हम मान सकते हैं कि अलग-अलग तरह से भिक्षावृत्ति होती है?
जी। जी, अब बहुत प्रकार से आजकल भिक्षा आप आप कभी निकलेंगे बाहर तो देखेंगे कि 2 तरीके एक एक माने तो 2 तरीके के हो सकते हैं।
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ।
जो एक्चुअल में सही में जो भिक्षावृत्ति जो काम नहीं कर सकते, जो विकलांग है, जो असहाय है, जो कभी कुछ काम ही कर नहीं सकते, उनकी मदद करना अ, सही होगा।
हुँ। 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 हुँ।
लेकिन एक तरीके से एक लोग ऐसे लोग आते हैं जो जिनके पास भगवान की कृपा से सारे हाथ-पैर वो सुरक्षित है, ये कमा कर वो अच्छा अपना जीवन यापन कर सकते हैं, लेकिन वो फिर भी भिक्षा माँगते हैं।
हुँ, सही सलामत है। हुँ। हुँ। हुँ।
तो वैसे लोगों को भीख देना, ये हमारे लिए ही गलत होता है।
हुँ।
लेकिन हम ये सवाल पूछते नहीं हैं कभी भी।
हुँ, हुँ। हाँ, हाँ, हाँ।
जी।
बिल्कुल हम हमें लगता है कि अरे कोई असहाय है या कोई माँग रहा है, हमें लगता है कि अरे थोड़े से पैसे देने में जाता क्या है?
जाता क्या है? जी।
ये सोच के हम चले जाते हैं और वही है कि ज़्यादा टाइम हमारे पास भी नहीं होता कि हम उसके विषय में सोचें या कई बार ऐसा भी होता है, जो लोग स्वस्थ हमें दिखाई देते हैं, उनसे हम कहते भी हैं कि अरे अच्छे-खासे तो हो, काम क्यों नहीं करते? तो वो बहुत ध्यान नहीं देते हैं और सिग्नल हुआ और हम आगे चले गए।
बस वो एक चौराहे पे दिखेंगे, फिर आपको दूसरे चौराहे में वही लोग दिख जाएँगे आप।
हुँ। जी, तो ये वाली चीज़ें हमारे साथ होती ही हैं।
जी।
मैम ये पूछना चाहूँगी आपसे कि अ, भिक्षावृत्ति में जो शामिल लोग होते हैं, वो कौन होते हैं?
जी, भिक्षावृत्ति में आप देखेंगे कि बहुत ही अलग-अलग प्रकार के लोग होते हैं।
जी।
जैसे कि अब कोई नृत्य प्रदर्शन करके, कोई पैसे की चाह में कोई आपको सामने कोई अपना अ, नृत्य प्रदर्शन कर रहे हैं।
हुँ। हुँ। हुँ।
अभी आजकल के ज़माने में तो लोग अपने आप को प्रदर्शन करते ही करते हैं, साथ में ये जानवरों को भी प्रदर्शित किया जाता है।
हुँ। हाँ।
उम, बंदरों को जैसे कि नृत्य करके पैसे की माँग की जाती है।
हुँ। हुँ, हुँ।
तो ये भी एक प्रकार से भिक्षावृत्ति ही है, क्योंकि वो माँग करते हैं, वो अपनी कला को प्रस्तुत नहीं करते।
हाँ, हाँ। हुँ।
प व लोग अपनी स्वेच्छा से नहीं देते, वो माँगते हैं जाकर, वो नृत्य दिखाते हैं, फिर सभी उन्हें जाकर झोली फैलाकर लोगों से पैसा माँगते हैं।
हुँ, हुँ। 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 जी।
अ, मैम अ, क्या अ, ये भिक्षावृत्ति जैसे है अ, ये एक अपराध है?
अ, जी।
इसे अपराध की श्रेणी में हम ले सकते हैं?
<laughs> जी, भिक्षावृत्ति अपराध तो नहीं है।
हम्म।
ये हमारे सांस्कृतिक भारतीय संस्कृति के अनुसार से किसी भी प्रकार से ये अपराध नहीं माना जा सकता, इसे सामाजिक बुराई कहा जा सकता है।
हम्म। हाँ, हाँ।
इसे सामाजिक बुराई कहा जा सकता है। इसके लिए स्पेसिफ़िक कोई कानून नहीं बनाया गया है कि ये अपराध है।
हम्म। हम्म, हम्म।
भारत देश के आज़ाद होने के पश्चात सर्वप्रथम Bombay prevention of begging act बना था 1959 का, जिसमें भिक्षावृत्ति को अपराध माना गया था।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। हाँ।
इसमें भी इसमें ये प्रावधान किए गए थे कि किसी भिक्षावृत्ति में लिप्त व्यक्ति को चौराहे पर या कहीं से भी पकड़ा जाता था तो 3 से 10 वर्ष के लिए हिरासत में रखा जा सकता है।
हम्म। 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 ओह! हम्म।
और इस अधिनियम को कम से कम ट्वेंटी टू राज्यों ने अपनाया था।
हम्म। हम्म, हम्म। अच्छा, अपनाया था मतलब क्या ये अधिनियम आज भी अ, नहीं, हाँ।
जी। नहीं, एक्चुअली में भारतीय संविधान की प्रस्तावना की बात की जाए तो सभी सभी व्यक्तियों के लिए सामाजिक, आर्थिक, राजनैतिक न्याय को सुरक्षित किया गया है।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। हाँ, हाँ।
भारतीय संविधान में मौलिक अधिकार दिए गए हैं और राज्य के नीति निर्देशक तत्व भी दिए गए हैं।
हम्म।
ये सभी मानव के लिए ही बनाए गए हमारे मौलिक अधिकार ही हैं ये।
हम्म, हम्म। हम्म। हाँ, हम्म।
अ, अ, ये भिक्षा विरोधी कानून बेगिंग एक्ट जो है, ये मौलिक अधिकार का उल्लंघन करता है। हमारे मौलिक अधिकार की अनुच्छेद 14, 19 और 21 का उल्लंघन ही है।
अच्छा। हम्म।
हमारे उच्च हमारे उच्चतम न्यायालय में से ये माना गया है कि मौलिक अधिक ये जो बेगिंग एक्ट है, ये मानव अधिकार के तहत खिलाफ में जा कर के 14 और 21 का कार्य किया जाता है।
हम्म, हम्म।
इसी वजह से इस कानून को को प्रावधान को ख़त्म कर दिया गया है।
अच्छा।
इस कानून में यह प्रावधान है कि जैसे कि किसी भिक्षावृत्ति को 3 से 10 वर्ष के लिए हिरासत में रख दिया जाता था, बिना वारंट के गिरफ्तार कर लिया जाता था।
हम्म। हम्म, हम्म।
इन्हें इन्हें इनके सारांश ही नहीं बताया जाता था कि इनको क्यों गिरफ्तार किया जा रहा है। तो इन प्रावधानों को ख़त्म कर दिया गया है।
अच्छा। ओह!
इसके तहत ये कोई अपराध नहीं रह गया है भिक्षावृत्ति।
हम्म। अच्छा, भिक्षावृत्ति अपराध, हाँ।
ये ये जी, ये पूरा उनके ऊपर ही स्वयं के ऊपर निर्भर करता है कि वो क्या करना चाहते हैं, क्योंकि ये मौलिक अधिकार के तहत आ जाता है कि उन्हें जीवन जीने की स्वतंत्रता प्राप्त है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। अच्छा। हम्म, हम्म, हम्म। तो इस स्वतंत्रता के कारण इसे अपराध नहीं माना जा रहा है, मौलिक अधिकार के कारण।
जी, मौलिक अधिकार के बाद जी।
जी, मैम आपसे ये पूछना चाहूँगी कि जैसे भिक्षावृत्ति की हम बात कर रहे हैं तो भीख मांगते हैं लोग, तो भीख मंगाना ये किस तरह का अभिशाप है? ये इसको किस श्रेणी में हम रखेंगे कि भीख मंगाना जो है वो अ, कैसा अपराध है, अभिशाप है, क्या है ये?
जी, इसको अभिशाखी अभिशाप ही बोला जाएगा।
हम्म।
ये एक हमारे सभ्य समाज की बुराई है।
हम्म।
जब किसी व्यक्ति को जिसका हाथ पैर चल रहा है, फिर भी उसे हमारे समाज में भीख मांगने के लिए किसी के सामने हाथ फैलाना, दो वक्त की रोटी के लिए किसी के सामने हाथ फैला रहा है, अपने आत्मसम्मान एवं अपनी अपने आत्मनिर्भरता को वो पूरा निछावर करके ही किसी के सामने हाथ फैला सकता है।
हम्म। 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 हुँ, हुँ।
तो ये एक समाज के लिए अभिशाप ही है।
बिल्कुल।
हमारे इतने बड़े देश में किसी को काम की कमी हो रही है और हाथ फैलाना पड़ रहा है, तो ये अभिशाप ही है।
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ। जी। अभिशाप है, विडंबना भी हम इसे कह सकते हैं।
जी। जी।
जी हाँ। अब मैं ये पूछना चाहूँगी आपसे कि भारत में तो भिक्षावृत्ति अपराध नहीं है, जैसा कि आपने बताया।
जी।
किन देशों में भिक्षावृत्ति को अपराध माना गया है?
जी, भारत देश में तो अपराध नहीं माना गया है, लेकिन बहुत से हम देश हैं जिसमें अपराध माना गया है, जुर्माने से भी दंडित किया जाता है और सज़ा भी दिया जाता है।
हुँ। हुँ। हाँ। हुँ, हुँ।
जैसे कि हमारा ऑस्ट्रेलिया देख लें, ऑस्ट्रेलिया, चीन, यूनाइटेड किंगडम, ये सारे देशों में अपराध घोषित किया जाता है और कड़ी सज़ा दी जाती है और जुर्माने से दंडित किया जाता है।
हुँ, हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। हुँ। अच्छा, माने इन देशों में इसे अपराध माना जा रहा है, भारत में तो नहीं है ये।
जी, जी। भारत में नहीं है, जुर्माने से भी दंडित किया जाता है।
जुर्मा अच्छा और मैम अ, जैसे भिक्षावृत्ति है, इससे संबंधित जो हो रहे अपराध हैं, वो कौन-से हैं जो प्रावधानों में दिए गए हैं?
जी, भिक्षावृत्ति एक प्रकार का व्यवसाय बना दिया गया है, जिसमें लोग स्वयं को नहीं, लेकिन सामने किसी बच्चे को इस्तेमाल किया जाता है, बूढ़ों का इस्तेमाल किया जाता है, महिलाओं का इस्तेमाल किया जाता है।
हुँ। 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 हाँ।
माता-पिता भी अपने बच्चों से भीख मँगवाते हैं।
हुँ, हुँ।
तो भारतीय दंड संहिता आईपीसी की बात करें, 1860 के अधिनियम की बात करें, तो यदि कोई व्यक्ति किसी बच्चे का विकलांग करके या व्यापरण करके, किडनैपिंग करके भीख मंगवाता है, तो आईपीसी की धारा तीन सौ तिरसठ क के अंदर वो दोषी होगा।
हुँ। जी। हुँ। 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 हुँ, हुँ। हुँ।
ये किसी भी तरीके से किसी भी तरीके से ये समझौता योग्य अपराध नहीं है और ये अजमानती अपराध है।
अच्छा।
इसमें किसी व्यक्ति को 10 वर्ष तक की तक की सज़ा दी जा सकती है और जुर्माने से भी दंडित किया जा सकता है।
हुँ, हुँ। अच्छा। ओहो!
और इसी के साथ हम बालकों के संरक्षण अधिनियम 2015 की बात करें, जेजे एक्ट की बात करें, तो इसमें भी प्रावधान बनाया गया है रोकथाम के लिए भिक्षावृत्ति बच्चों से किया गया भिक्षावृत्ति के लिए रोकथाम के लिए धारा 24 क में बताया गया है कि यदि कोई बच्चे से का बच्चे का उपयोग किया करता है भिक्षा मंगवाने पे, तो उसको 5 साल तक की सज़ा का प्रावधान किया गया है और जुर्माने से भी दंडित किया जाएगा।
हुँ। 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 हुँ, हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। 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 हाँ।
और इसी इसी अधिनियम के धारा छिहत्तर में ये भी बताया गया है कि यदि कोई माता-पिता अपने ही बच्चे से या फिर कोई संरक्षक जिसके संरक्षण में बच्चा है उससे कोई अपराध करवाता है, भिक्षा मंगवाने के लिए भेजता है, तो उसके लिए भी 5 साल तक की सज़ा का प्रावधान किया गया है और 1 लाख के जुर्माने का प्रावधान किया गया है।
अच्छा। हुँ। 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 हुँ, हुँ। जी। हुँ। हुँ, हुँ।
कठोर दंडावास कह सकते हैं हम इसे।
अच्छा। हुँ, हुँ, हुँ।
और बात करें कि मेंटेनेंस सभी ने सुना होगा, भरण पोषण का नियम हमारे दंड प्रक्रिया संहिता 1973 के अनुसार 125 बनाया गया है।
हुँ। हाँ। हुँ। हुँ, हुँ। हुँ।
ये भी इसलिए बनाया गया था क्योंकि पत्नियां, बच्चे एवं माता-पिता को कभी किसी के सामने भीख ना मांगा जा सके, उनके भरण पोषण के लिए अगर वो सक्षम नहीं है अपना जीवन यापन कर सके, इस उद्देश्य के लिए भी ये बनाया गया था 125।
हुँ। हुँ। अच्छा। हुँ। हुँ, हुँ।
आ, रही बात अगर इसमें हम ये बात करें कि कि किसमें सज़ा है, तो हम रेलवे एक्ट ले लेते हैं, रेलवे अधिनियम अ, उन्नीस सौ 1969 की बात करें तो इसमें अगर कोई व्यक्ति भिक्षा माँगते हुए रेलवे परिसर या रेलवे पे नज़र आता है, रेलगाड़ी पे नज़र आता है, तो उसे 1000 तक के जुर्माने से दंडित किया जाता है।
अच्छा। हुँ, हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
लेकिन सामान्यतः ऐसा होता है कि हमारा भारतीय कानून, भारतीय देश इतना निर निर बहुत ही कोमल मन का है, तो आप देखेंगे रेलवे में आज भी भीख माँगते हैं, लेकिन प्रावधान बनाए गए हैं।
अच्छा। हुँ। हुँ। कोमल, हाँ, हाँ। हुँ। हुँ। अच्छा, प्रावधान है लेकिन अ अ, आप ये कहना चाहती हैं कि बहुत ज़्यादा इम्प्लीमेंट नहीं हो पाता क्योंकि हम करुणा की दृष्टि से उनको देख रहे हैं और हुँ, हुँ।
ज जी, रेलवे में जाएँगे तो हम आज भी जाते हैं, ठीक है ना? वहाँ पे इतना ध्यान नहीं जाता, हमारे सामने ही लोग आ जाते हैं पैसे माँगने के लिए, लेकिन बनाया गया है।
नहीं होता। हुँ, जी। अच्छा, यानी प्रावधान तो है इसके लिए।
तो प्रावधान तो है। हाँ।
जी। अ, मैम आप क्या सोचती हैं कि क्या भिक्षावृत्ति पर रोक लगाई जा सकती है?
अ, जी लगाई जा सकती है, ज़रूर लगाई जा सकती है।
हुँ, हुँ। हाँ।
सबसे पहला तो ये होगा कि आप भिक्षा देना बंद कर दीजिए।
हुँ, हुँ।
हम भिक्षा देना बंद कर सक कर देते हैं, उनकी आमदनी बंद हो जाएगी तो वो भिक्षावृत्ति में लिप्त ही नहीं होंगे और भिक्षा माँगना ही बंद कर देंगे।
हुँ। अ, हाँ।
सबसे पहला तो हम ये कर सकते हैं और उन्हें प्रोत्साहित कर सकते हैं कि वो भिक्षावृत्ति ना मानें।
हुँ। हुँ। हुँ।
प्रयास योजना के तहत हम यही कोशिश करते हैं ये कि उन्हें भिक्षावृत्ति से हटाया जा सके।
हुँ। अच्छा, तो मैम ये किस तरह की कोशिश होती है? प्रयास योजना के तहत किस तरह का कार्य आप जैसे आपने बताया कि पैरालीगल वॉलंटियर्स ये काम करते हैं, किस तरह के प्रयास होते हैं प्रयास योजना के तहत?
जी अ, जैसे कि मैंने बताया छत्तीसगढ़ राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण बिलासपुर के ए, न्यायमूर्ति कार्यपालक अध्यक्ष माननीय महोदय के निर्देशानुसार से ही ये जिला सचिव विधिक सेवा प्राधिकरण के निर्देशानुसार पैरालीगल वॉलंटियर अपने कार्यकालीन समय के समय निकाल कर चौक चौराहे पे प्रतिदिन एक घंटे का समय निकाल कर चौक चौराहे पर खड़े होते हैं।
हुँ। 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 हुँ, हुँ। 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 हाँ।
ए, लोगों से बात करते हैं, भिक्षावृत्ति में लिप्त व्यक्तियों से ये संपर्क करते हैं, बात करते हैं। यातायात में जो पुलिस उस समय तैनात रहते हैं उनकी मदद लिया जाता है, चाइल्ड वेलफेयर से मदद लिया जाता है, पुलिस विभागों से मदद लिया जाता है, स्थानीय प्रशासन से मदद लिया जाता है और उनका रेस्क्यू किया जाता है, उनसे बात किया जाता है।
हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ। अच्छा। अच्छा। हुँ, हुँ।
किसी को कोई दबाव से तो कोई अपराध नहीं करवाया जा रहा है या फिर या फिर किसी को ज़बरदस्ती, या फिर अगर आपके पास रोज़गार नहीं है तो आप क्यों नहीं कर रहे हैं, अगर रोज़गार है तो आप जाते क्यों नहीं हैं वहाँ पे, भिक्षावृत्ति में लिप्त क्यों हैं, एवं उनका पुनर्वास करवाया जाता है।
हुँ, हुँ। हुँ। अच्छा। हुँ। हुँ, हुँ। हुँ।
अगर उनके रहने की व्यवस्था नहीं है उनकी इलाज करवाया जाता है।
हुँ।
हमने बहुत बार ये देखा होता है चौक चौराहे पे मानसिक रूप से जो विकृत व्यक्ति होते हैं वो भी भिक्षावृत्ति में लिप्त होते हैं, उनकी मदद करने के लिए कोई नहीं होता है।
हुँ। हुँ। हाँ। हुँ।
ठीक है, आप हम हम में से कोई भी पैसे दे देते हैं, हमारी उतनी ही पहल होती है, हमें ये नहीं देखा जाता कि ये क्यों हो रहा है, किस लिए हो रहा है।
बिल्कुल, हाँ। हुँ। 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 हुँ, हुँ।
तो प्रयास योजना के के अभियान से ही ऐसे व्यक्तियों की भी मदद कर की जाती है और उन्हें सही जगह पे पुनर्वासित किया जाता है।
हुँ। हुँ। क्या बात है! ये बहुत अच्छी बात आपने हमें बताई कि प्रयास अभियान से ये प्रयास किया जाता है कि उनका पुनर्वास हो।
जी। जी।
चिकित्सकीय लाभ की आपने बात बताई और जो मानसिक रूप से विक्षिप्त लोग हैं, बहुत लोग ऐसे दिखाई पड़ते हैं जो भिक्षावृत्ति का भी काम करते हैं और उनके विषय में अ, हमें नहीं पता कि कितना काम चल रहा है।
जी, चिकित्सक।
लेकिन जैसे आप बता रही हैं, ये बहुत ही सराहनीय पहल है प्रयास अभियान की कि ऐसे लोगों को भी रेस्क्यू करके आप लोगों उनका भी अ, पुनर्वास का काम करते हैं। बहुत अच्छी बात आपने बताई। मैम यह पूछना चाहूँगी कि क्या प्रयास अभियान के क्रियान्वयन से क्या फ़ायदा हो सकता है या क्या फ़ायदा हो रहा है?
जी, जैसे कि मैंने बताया अभी आपको कि जब जब कभी भी ग्रीन सिग्नल जब होता है, तो बिच्चु भि भिक्षुक जो होते हैं ए उन्हें दुर्घटना की बहुत अधिक संभावनाएँ बढ़ जाती है।
हुँ। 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 हाँ।
किसी भी प्रकार से उनके साथ दुर्घटना हो जाती है स ग कोई कोई भी जब भिक्षुक सामने आ जाएगा तभी गाड़ी रोकेगा, तब उन्हें अचानक से तो किसी गाड़ी को पता नहीं चलेगा वाहन चालक को कि भिक्षुक आ रहे हैं।
हुँ। हुँ। हाँ। हुँ।
वो हर जगह पे घूमते रहते हैं, ठीक है?
हुँ। हुँ।
तो ऐसे लोगों की ही मदद किया जाता है।
हुँ।
इसका महत्व ये ये निकलेगा कि उन्हें दुर्घटना से बचाया जा सकता है और ये प्रयास किया जाएगा किया जाता है कि उन्हें पुनर्वासित किया जाए, उन्हें सही जगह पे लिया जाए, बच्चों को अ, बाल विकास योजना के तहत में जो शासन द्वारा जो उनके लिए प्रावधान बनाए गए हैं, उन उनके तहत उनको पुनर्वासित किया जाता है।
हुँ। अच्छा। हुँ। हुँ। हुँ।
किसी महिला है, उसके महिलाओं को रोज़गार के लिए प्रोत्साहित किया जाता है।
हुँ। अच्छा। मैम ये आप बता रही हैं कि इतने काम किए जा रहे हैं, तो ये प्रयास योजना की उपलब्धियाँ क्या हैं?
जी, प्रयास योजना की उपलब्धियाँ आँकड़ों के हिसाब से तो बहुत ही ज़्यादा है।
हुँ। हुँ।
मैं आपके सामने कुछ घटनाएँ रखना चाहूँ घटनाएँ क्या उपलब्धियाँ रखना चाहूँगी कि डिफेंस काउंसिल के द्वारा ही ये कार्य किया गया था।
ज़रूर, ज़रूर, हाँ। हुँ। हुँ।
डिफेंस काउंसिल का कार्य अ, बेहतर प्र बचाव पक्ष प्र प्रदर्शित करना क्रिमिनल केसों पे।
हुँ। अच्छा।
एक पैरालीगल वॉलंटियर के द्वारा मस्जिद के बाहर से एक महिला का रेस्क्यू किया गया।
हुँ, हुँ।
उस रेस्क्यू में से महिला से बातचीत किया गया कि आप भिक्षावृत्ति में लिप्त क्यों हैं?
हुँ। हुँ।
तो उनसे बात करने पर पता चला कि वो भिक्षावृत्ति अपने जीवन काल से ही नहीं कर रही थी।
अच्छा।
वो जीवन काल से ही नहीं कर रही थी।
नहीं करें, हाँ।
जी, उन्हें मजबूरन भिक्षा लेना पड़ रहा है, अपना जीवन यापन करने के लिए।
ओह! हुँ, हुँ।
उनके पति जेल में चले गए थे।
हुँ।
जेल में चले के वजह से कोई आजीविका नहीं थी उनके पास अपना जीवन चलाने के लिए और उनके पास इतने पैसे भी नहीं थे कि वो अपने पति की पैरवी कराने के लिए अधिवक्ता नियुक्त कर सकें।
हुँ। हुँ, हुँ। अच्छा। ओह! हुँ।
ये रेस्क्यू के द्वारा ही पता चला गया।
हुँ, हुँ। हुँ।
तो इसके बाद पैरालीगल वॉलंटियर के द्वारा सचिव महोदय को संपर्क किया गया।
हुँ। हुँ।
सचिव महोदय के संपर्क करने के बाद डिफेंस काउंसिल के पास ये प्रकरण आया।
हुँ। हुँ। हुँ।
प्रकरण में ये बेहतर बचाव पक्ष रख कर उस महिला के उस महिला के पति का केस लड़ा गया एवं दोष मुक्त कराया गया उनको।
हुँ। हुँ। अरे वाह! क्या बात है। हाँ, हाँ।
आज वो बेहतर जीवन जी रहे हैं आज की डेट में।
हुँ। हुँ, ये वाक़ई बहुत बड़ी उपलब्धि है और जिस तरह से आप लोग रेस्क्यू कर रहे हैं और लोगों को पता चल रहा है, पता आप लोग करके उनके अ, क्या कहना चाहिए कि जो समस्या है उसका समाधान निकाल रहे हैं आप लोग, ये वाक़ई काबिल-ए-तारीफ़ बात है।
जी, जी। जी।
अ, मैम अ, जो लोग हैं अ, जो जो सामान्य नागरिक हैं, यदि वो किसी भिक्षुक की मदद करना चाहते हैं, तो किस तरह से उनकी मदद की जा सकती है?
जी, शासन के द्वारा बहुत से हेल्पलाइन नंबर वगैरह दिए गए हैं।
हुँ, हुँ।
शासन के द्वारा तो बहुत सारी योजनाएँ बनाई जाती है, लेकिन उन्हें उन तक पहुँचाने के लिए प्रयास योजना सामने आया है।
हाँ। हुँ। हाँ, हाँ।
प्रयास योजना अ, स्वयं स्वयं जाकर भिक्षुक से मिलते हैं, महिलाओं से मिलते हैं, बच्चों से मिलते हैं एवं अ, वृद्धजनों से मिलते हैं।
हुँ। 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 हुँ।
ए मिलकर उनकी समस्याएँ पूछते हैं।
हुँ।
ये प्रयास योजना में जो कार्य कर रहे हैं पैरालीगल वॉलंटियर्स, डिफेंस काउंसिल या विधिक सेवा कार्य प्राधिकरण में कार्य कर रहे हैं, ये प्रयास योजना के तहत कार्य करेंगे।
हुँ।
लेकिन आम जनता जो है वो भी उनकी मदद करने के लिए सामने आ सकते हैं।
अच्छा। हुँ।
विधिक सेवा प्राधिकरण की हेल्पलाइन नंबर है one five one double zero helpline number पे इस पे संपर्क कर सकते हैं।
हुँ। हुँ। हुँ।
पुलिस की पुलिस लाइन की नंबर है 112 एवं चाइल्ड वेलफेयर की नंबर है 1098।
हुँ। हुँ।
इसमें कोई भी कॉल कर सकता है और अपनी बात को गोपनीयता से रखकर, अपनी बात को अपना नाम, अपना किसी प्रकार के बताने की इसमें ज़रूरत नहीं पड़ती है और ये शासन का जो योजनाएँ बनाई गई है उसके तहत उन्हें बहुत से लाभ दिया जा सकता है।
हाँ, हाँ। हुँ। हुँ, हुँ। हाँ। हुँ।
इसके लिए लेकिन पहले जो आम मनुष्य होता है, जो आम आदमी है, उसे पहले पहल करनी पड़ेगी।
हुँ। हुँ। अच्छा, मैम आप क्या सोचती हैं कि अ, ऐसे भिक्षुक लोगों को अ, सही रास्ते पर लाने के लिए कि वो अ, भिक्षावृत्ति का काम ना करें, हम आम नागरिक क्या कर सकते हैं? आम नागरिकों की ओर से क्या पहल हो सकती है?
ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं, एक बार बात करके देखिए।
हाँ। हुँ।
कहते हैं कि बात करने से बहुत कुछ बदल जाता है।
हुँ, हुँ।
या जब कभी भी हमारे सामने कोई भिक्षुक आता है, भीख माँग रहा है, तो हम कभी उससे ये नहीं पूछते कि आप क्यों कर रहे हो?
हुँ। हुँ। हुँ।
आज थोड़े आजकल थोड़े से भिक्षुकों की प्रवृत्ति थोड़ी बदल गई है, वो खुद उल्टा जवाब देने लग जाते हैं।
हुँ। हाँ, हाँ।
लेकिन फिर भी हमारा तो ये बनता है कि हम उससे पहले बात करें कि आप क्यों कर रहे हैं?
हुँ।
हम कभी किसी बच्चे को, किसी महिला को गोद पर कोई बच्चा लेकर जाता है, तो हम ये कभी नहीं पूछते कि आप क्यों घूम रहे हो इसके साथ?
हुँ, हुँ। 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 हुँ, हुँ, हुँ।
और आप क्या करते हैं, भीख दे देते हैं। आप पहले भीख देने के बजाय उनके रोज़गार के लिए उन्हें प्रोत्साहित क्यों नहीं किया जाता?
बिल्कुल, हुँ। हुँ।
अगर हम उन्हें प्रोत्साहित करेंगे रोज़गार के लिए, तो वो भी स्वयं से आएँगे।
हुँ। हाँ। हुँ।
जब उन्हें कहीं ये हो सकता है कि उनके पास रोज़गार नहीं है तभी आते हो, या फिर इसी में आमदनी ज़्यादा हो जाती होगी इसीलिए आ जाते हो।
बिल्कुल, हाँ। हुँ, हाँ। ये भी <laughs> हुँ, हुँ।
लेकिन फिर भी उन्हें जितनी जानकारी एक शिक्षित को होगी, उन्हें उनकी उतनी जानकारी नहीं होती है।
हुँ।
रही बात हमारे मौलिक अधिकारों की बात की जाए, उन्हें इस इस इन सभी चीज़ों के बारे में किसी भी प्रकार का कोई जानकारी नहीं होता है।
बिल्कुल, हाँ। हुँ।
तो प्रयास योजना के तहत उनके अधिकारों के बारे में उनके ब, उन्हें बताया जाता है।
हुँ, हुँ।
विधिक सेवा प्राधिकरण के द्वारा जितने भी अधिकार, मौलिक अधिकार सभी मनुष्यों के लिए बनाया गया है, तो सभी मनुष्यों में वो भी आते हैं, लेकिन उन्हें अपने अधिकारों के बारे में पता ही नहीं है।
हुँ। बिल्कुल, हाँ। हुँ। बिल्कुल, जानकारी नहीं है, हाँ।
जी, तो विधिक प्रयास योजना के तहत उन्हें बताया जाता है, उन उन्हें सरल शब्दों में बताया जाता है, ऐसे शब्दों में बताया जाता है कि ताकि वो समझ सके।
हुँ। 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 क्या बात है! बहुत अच्छी बात आपने बताई अ, सोनाली रॉय जी आज आप यहाँ आई और इस विषय पर आपने इतना अच्छा हमें बताया और एक बात बहुत अच्छी लगी कि बात करने से बहुत हल निकलते हैं।
जी। निकलता है। जी।
आप यहाँ आई इसके लिए आपका बहुत-बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।
Thank you so much ma'am.
तो देखा दर्शकों आपने, आज हमने बात की प्रयास योजना पर, तो हमेशा ही प्रयास जो होते हैं वो कारगर होते हैं और जागरूकता हमेशा ही बहुत ज़रूरी है। आपसे फिर मुलाकात होगी हम आप और कानून में। आज के लिए दीजिए इजाज़त, नमस्कार।